असलाम अलेकुम दियर स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स आज जो हम लोगों ने आइसोमर्स पढ़ने हैं वो है आप्टिकल आइसोमर्स स्टीरियो आइसोमर्स स्टीरियो आइसोमर्स के बारे में हम लोगों ने क्लासिफकेशन जो है वो पढ़ी थी कि stereo isomas होते हैं वो आगे से further divided होते हैं two types of isomas में एक होते हैं conformational और second होते हैं configurational जो configurational होते हैं वो आगे से further divided थे geometrical या जिसको आप cis और trans भी बोलते थे जिसके बारे में हम पिछले lecture में पढ़ चुके हैं और दूसरे होते हैं हमारे पास optical आज का हमारा lecture जो है वो optical isomers से related है यह हम लोगों ने आज हम देख रहे हैं ठीक है तो optical isomers की तरफ जाने से पहले मैं आपको बता दूँ कि stereo isomers क्या होते थे stereo isomers का molecular formula से हम होता था stereo isomers का आपस में जो structural formula है यानि कि connectivity of carbon से हम होती है stereo isomers होते हैं उनका IUPAC naming से हम होती है differ क्या करती है orientation या फिर आप कहारों 3D में जो उनकी arrangement atoms और groups की जो arrangement है वो डिफर का रही थी और जिसकी वज़ा से physical properties डिफर करती थी ठीक है तो stereo isomers होते हैं वो basically 3D arrangement of atoms और groups की फरक की वज़ा से ये stereo isomers का phenomena originate होते है अब हम लोग उसमें से एक टाइप optical isomers है optical isomers है optical isomers की तरफ जाने से पहले कुछ ऐसी terms हैं जिसको discuss करना जरूरी है पहली term जो मैं यहां पर आप लोगों को discuss करना चाहती हूँ वो हम लोग कहते हैं हम लोग discuss कर लेते हैं chiral या फिर chirality chiral या chirality एक property का नाम है ठीक है ये एक ऐसी property है कि जिसमें हमारे पास कोई भी एक object या कोई एक molecule अपने ही mirror image के उपर superimpose ना हो ठीक है chirality एक ऐसी property है जब कोई object या कोई chemistry की term में लाजमी बात है कोई molecule होगा जो अपने ही mirror image होता है उसके उपर superimpose ना हो सके ऐसी property को हम chiral या chirality बोलते हैं ठीक फार एजमपल हमारे पास क्या है मैं बात करते हूँ कि हमारा जो ये हाथ हैं दोनों ये दोनों हाथ जो है ये एक दूसरे के mirror image है ये एक दूसरे के mirror image है ना ठीक है देखें mirror image जो होता है वो हमारे पास inverted होता है जो हमारे पास अब देखें इसका जो thumb है वो हमारे के है left side पे है और इसका thumb जो है वो right side पे ठीक तो ये दोनों एक दूसरे के mirror image है जब मैं इनको superimpose करूँगी तो ये properly superimpose नहीं होते देखें thumb के उपर thumb नहीं आया बलके thumb एक हाथ का और दूसरे हाथ का बाहर की तरफ है superimpose वो चीज़ होती है कि अगर मेरा ये वला हाथ इस वले हाथ के उपर बिल्लकुल आ जाता और मिझे single हाथ दिखाई देता दूसरे हाथ का मुझे पता ही न चलता कि उसके पीछे भी कोई हाथ है तो वो चीज़ होती है हमारे पास superimpose होना तो ये superimpose नहीं हो रहे इसी तरह से हमारे जो जूते होते है वो भी क्या होते है काईरल होते हैं देखें हमारे जूते काईरल होते हैं जूते के उपर जूता हम लोग नहीं रख सकते ऐसा ही है ना जूते के उपर जूता नहीं आता अगर जूता जो दोनों जूते पिलकुल एक जैसे होते हो वो superimpose हो सकते होते तो हमारे left और right जूते का फरक नहीं होता हम right वादा left और left वादा right में easily क्या कर लेते? पहन लेते ठेक है ना तो बहुत सी ओवो चीज़े भी ऐसी है जो के chiral है यानि जो अपने ही mirror image के उपर superimpose नहीं हो सकती completely ठेक तो chirality को हम कैसे define करते है it is a property of an object of an object और molecule ठीक है molecule यानि के chemistry जब हम पढ़ रहे हैं तो molecules की बात करेंगे it is a property of an object और molecule when it यानि के वो object या molecule cannot superimpose superimpose on its own mirror image तो ये याद रखें के chirality या chiral जो है वो एक property है अब question ये raise होता है के ऐसे वो कौन से object है जो के chiral है और वो क्यों काइरल है यानि के बात molecules क्यों काइरल है हमारे हाथ क्यों काइरल है देखें हमेशा वो चीज काइरल होती है जिसमें कोई plane of symmetry ना पाई जाए कोई भी plane of symmetry exist ना करे वो चीज क्या होती है काइरल होती है ते परपस के लिए मैं जो हूँ क्या करती हूँ अपना hand जो है वो यहाँ पर draw करती हूँ यह देखें अब अगर कोई भी object जो two equal halves में या more than two halves में parts में divide ना हो सके तो इसका मतलब है कि उसमें कोई भी plane of symmetry मुझूद नहीं है इस हाथ को देखें अगर मैं इसको equally divide करना चाहूँ तो यहाँ से अगर हम इसको cut करेंगे तो इस side पे हमारे क्या आ रहा है थाम आ रहा है लेकिन इस side पे थाम नहीं है इसका मतलब है कि यह हाथ इस plane पे cut करने की वज़ा से equally divide नहीं हो रहा एक जैसे two parts में divide नहीं हो रहा अगर मैं कहूँ कि इस plane में इसको cut करूँ तो तब भी यहीं मसला है कि इस side पे thumb है और यह वाला portion है जबकि उपर जो है वो four fingers आ रही है ठीक है तो किसी भी plane पे cut करने पे जो हाथ है वो equally two parts में divide नहीं होता इसी वज़ा से यह जो हाथ है यह एक chiral object की example है एक chiral object की example है अब यह जो हमारे पास एक chiral object है ना ठीक है तो मतलब chiral object वो होता है जिसमें कोई plane of symmetry मुझूद ना हो single plane of symmetry भी ना हो ठीक है कोई एक plane भी ऐसा ना हो कोई एक cut point भी ऐसा ना हो जो उस object को 2 equal एक जैसे हिस्सों में cut कर दे ठीक है तो यह हमारे पास chiral object की किसी भी object की chiral होने की वज़ा है जब उसमें plane of symmetry मुझूद नहीं होती अब question यह raise होता है कि object की बात तो हम लोगों ने कर ली लेकिन हम लोग यहाँ पर पढ़ रहे हैं chemistry ठीक है chemistry में कोई molecule कब chiral होगा ठीक है हम लोगों को experimentally पता चलता है कि जब कोई भी किसी भी molecule में organic molecule में carbon जो होता है ठीक है chiral carbon एक time इस्तमाल होती है ठीक है अब हम second time की तरफ move करें कोई भी ऐसा molecule जो कि chiral carbon रखता होगा वो molecule chirality show करेगा वो molecule chiral होगा chirality show करेगा chiral carbon क्या होता है ऐसा carbon जो sp3 hybridized हो ठीक है क्या हो sp3 hybridized हो और attach हो attach with four different groups यानि कि उसके चारो तरफ जो भी group लगे हुए हो वो क्या हो? different हो अब for example मैं बात करती हूँ कि मेरे पास एक compound है CH3 CH2 CH2 CH3 अब ये जो compound है इस compound में देखें अगर मैं इसको यहां से cut करती हूँ तो ये two equal halves में cut हो जाता है ठीक है? ये conditions है for chiral carbon ठीक है students अब इस compound में ये जो compound है ये normal butane बनाया है 4 carbon वाल है तो इसको मैं यहां से cut करूँ तो ये two equal halves में cut हो रहा है जो के एक दूसरे का क्या है? super impossible बिल्कुल एक जैसा है इसके भी सिरे पे CH3 है इसके भी सिरे के साथ CH2 है इसके भी सिरे के साथ क्या है? CH2 है तो ऐसी situation जिसमें plane of symmetry मुजूद है और वो super impossible हो उसको हम लोग बोल देते हैं symmetrical वो symmetrical होता है ठीक है? और उसके लिए हम लोग word इसमाल करते हैं achiral achiral यह कोँ सी प्रापर्टी है? यह achiral प्रापर्टी है symmetrical जो compound होते हैं उनमें achiral प्रापर्टी पाई जाती है अब इसी compound में अगर मैं यह second वाले carbon में एक edge को replace कर दूँ CL से ठीक हाँ जी अब आपका क्या है? अब अगर हम इसको यहां से cut करते हैं तो क्या यह पार्ट और यह पार्ट identical है? super impossible है? नहीं है न? super impossible इसका मतलब है कि इसमें यह वाला carbon जो है वो chiral carbon है chiral का मतलब यह वाला carbon sp3 है देखें यह sp3 है और four different groups के साथ attach है मैं आपको करके दिखाती हूँ यहाँ पर यह वाला carbon यह ठीक है? इस carbon के एक तरफ methyl है जो अब हमें पता है कि sp3 hybridized जो होता है वो tetrahydral shape दिखाता है tetrahydral shape इसके एक तरफ CH3 है एक तरफ यहाँ पर एच्छे ठीक है? अब हमारे पास क्या है? एक तरफ chlorine है chloro-glup लगाव है तो वो आगे की तरफ होता है उसको हम ऐसे wedge में शोका देए ठीक है? और जो पीछे की तरफ है उसको हम लोग क्या करते हैं? इस line में शोका देए उद्धर मैंने क्या दिखा दिया जी? C2 ठीक तो ये हमारे पास क्या है? देखें ये chiral carbon है ये sp3 hybridized है और इसके साथ चार different groups लगे वे हैं इसलिए ये chiral है डोनों conditions fulfill हो रही है अब इसका अगर मैं बात करते हूँ किसके? mirror image की तो इसका mirror image कैसा होगा? उपर CH3 है ठीक है? और ये हमारे पास क्या होगा? ये H ठीक है? और इसका हमारे पास क्या होगा? जो wedge है जिसके साथ CL attach है वो यहां show होगा ठीक? और जो हमारे पास परे जो हम लोगों ने दिखाना है वो इदर show होगा तो अब जड़ा इसको उठा के अगर हम लोग इसके उपर रखें तो क्या ये इथायल ग्रूप इदर नहीं लग जाएगा? ये इथायल ग्रूप इदर लग जाएगा ना? हमारे पास ये काइरल कार्बन होने की वज़ा से सुपर इंपोजेबल नहीं है ठीक है ना? तो काइरलिटी की कंडिशन यहां पर पूरी होगी क्योंकि विरर इमेज एक दुसरे के उपर सुपर इंपोजेबल नहीं है ये इसकी एक एक एकजामपल होगी हमारे पास ठीक है? तो अब हमारे पास काइरलिटी की भी डेफिनेशन समझ आगी काइरल कार्बन की भी हमारे पास क्या है डेफिनेशन समझ आगी साथ में मैंने आपको एकजामपल भी बता दिये ठीक है? अब हम लोग चलते हैं किसकी तरफ एक आइरल की भी आपको समझ आ गी है कि जब हमारे पास plane of symmetry पाई जाएगी तो ऐसी condition में हम उसको एक आइरल का word इस्निमाल कर देंगे वो symmetry का लोगा और chiral जो होता है वो हमारे पास क्या होता है unsymmetry का है तो वो हमारे पास काईरल होता है ओके students अब यहां तक आप लोगों को उम्मीद करती हूँ समझ आ गी होगे अब एक और term हमारे पास इस्तमाल होती है plane polarized light optical isomers क्या है वो मैं चलती हूँ यह आप लोगों को term समझ आ जाए तो optical isomers optical activity को हम लोग explain कर लेंगे easily उसके बाद plane polarized light एक term इस्तमाल होती है plane polarized light क्या चीज़ है students हमारे पास जो normal light होती है वो P plane polar राइस्ट लाइट पी पी एल जो normal light होती है वो हमारे पास electromagnetic waves होती है ठीक है और वो हर direction में क्या करी होती है उसकी directional 3D होती है मतलब वो तीनों dimensions में वो light जो होती है move का रही होती है उसकी beam जो होती है वो move का रही होती है हम लोग जब इस plane polarized यह जो normal light light है ordinary light है इसको हम लोग एक प्रिजम में से गुजारते हैं उस प्रिजम का नाम क्या है Neckle Prism जब इस प्रिजम में से गुजारते हैं to ये प्रिजम क्या करता है यह इस light को polarized कर देता है मतलब one dimension को गुजरने देता है और दूपा की dimensions वली light को रोक लेता है ठीक है इस इसके example हम कैसे समझ सकते हैं, for example, हमारे पास क्या है, कि मैं कहती हूँ कि यह हमारे पास slits है, ठीक है, इस slits में से light ने गुजरना है, कुछ light की beam ऐसे आ रही है, कुछ light की beam ऐसे आ रही है, कुछ light की beam ऐसे आ रही है, अब वो गली beam जो इस slits के direction के parallel आएगी, वो तो इसमें से गुजर जाएगी लेकिन जो light की beams ऐसे आ रही है ऐसे आ रही है ऐसे आ रही है वो रुक जाएगी तो सिरफ और सिरफ क्या है single direction वाली इसमें से beam गुजर जाएगी यानि कि एक direction वाली beam इसमें रहा जाएगी और फिर इस light को हम लोग बोलते है plane polarized light ठीक है plane polarized light जो होती है असल में optical activity उसी से related है ठीक है अब optical activity क्या चीज़ होती है अब हम लोग move कर जाते है अप्टिकल एक्टिविटी की चरफ जी इस्टो करें से अब हमारे पास क्या होता है ordinary light जो के हर direction में होती है उसको हम लोग पहले convert कर लेते हैं नाइकोल प्रिजम के जरीए किसमे one dimension वली single dimension वली light जिसको हम बोलते है plane polarized light ये plane polarized light को हम लोग गुजारते हैं किसी ऐसे solution में जो के solution होता है किस चीज़ का chiral या chirality रखने वले compound का ठीक है ये solution किसका होता है ऐसे compound का जिसमें chirality मुजूद होती है यानि कि asymmetrical यानि कि इसमें chiral carbon होता है ठीक है तो मैंने इसमें क्या डाल दिया chiral compound उसका solution है ये इसमें से जब plane polarized light गुजरेगी ना तो होगा ये कि ये solution जो है क्या कर देगा इसको ये इसकी असर डिरेक्शन थी इसको clockwise rotate करवा देगा ठीक है clockwise रोटेट करवा देगा या anti-clockwise रोटेट करवा देगा अगर ये solution इसको clockwise रोटेट करवाता है तो हम बोलते हैं कि ये वाला जो compound था ठीक ये था dextro-rotatory dextro-rotatory ठीक है इसको D से या फिर positive sign से show किया जाता है ठीक ये कब है condition जब clockwise rotation हो ठीक है अगर compound जो होता है वो anti-clockwise rotate करवा देता है plane polarized light को ठीक है anti-clockwise तो उस case में इसको बोलते हैं इसको बोलते हैं में होती है और एक और बात आप लोग याद रखें कि हम लोगों को without experiment नहीं पता चाल सकता कि कौन सा compound clockwise rotation देने वाला है और कौन सा anti-clockwise ये सिरफ और सिरफ polarimeter की मदद से ही जाना जा सकता है ठीक है हम लोग structure देख कर अंदाजा नहीं कर सकते ठीक है यहां तक आपको बात समझा गी है dextor rotatory clockwise क्लॉक्वाइस और anti-clockwise होगा तो लिवर रूटेटरी एल और नेगेटेशिस को छो किया जाता है ठीक है अब हम लोग चलते हैं किसके तरफ स्टूनेंट्स एक्जांपल मैं कोट करती हूं बहुत इंपोर्टेंट एक्जांपल है पहली एक्जांपल जो मैं इसकी कोट करती हूं मैं एक chiral compound लेने लगी हूं जिसका नाम है lactic acid lactic acid जी lactic acid क्या होता है lactic acid कि एक तरफ होता है acid है तो लाज़ी बात है carboxly group होगा ठीक है OS होता है CH3 होता है और यहां पर मैंने शोग कर दिया क्या वो जो इच्छे ठीक lactic acid को मैं common जब हम लोग लिखते हैं तो हम इस तरह से यह लिखते हैं ठीक है इसका और नाम क्या होता है टू हाइड्रोक्सी क्यूंके second carbon पर OH ग्रूप लगाओ है ठीक है प्रोपेन नोइक ओएड्रोक्सी कर्वाक्सी ग्रूप की पेचान होता है उसकी और प्रोपेन थ्री कार्वन वादा प्रोपेन ओएड्रोक्सी असे ठीक इसका गॉमन नेम होता है लाक्टिक एसिट अब देखें आप ये अगर मैं इस लाक्टिक एसिट का मेरर इमेज गूँगा तो इसका मेरर इमेज कैसा होगा इसका COOH तो उपर ही शो होगा ठीक है ये OH जो है यहाँ शो होगा जो wedge बनेगी वो यहाँ शो होगी और जो edge है ठीक है वो यहाँ शो होगा अब देखें अगर मैं इसको उठा कर इसके उपर रख दूँ तो ये super impossible नहीं है ये दोनों मेरर इमेज एक दूसरे के super impossible नहीं है इसका मतलब क्या है कि ये दोनों इन दोनों के पास ये वाला carbon chiral है और ये दोनों क्या है optically active isomers ये अगर क्या करेगा light को rotate करवाएगा clockwise clockwise rotate करवाता है तो ये करवाएगा anti clockwise ठीक है clockwise के लिए हम लोग d या positive का sign और anti clockwise के लिए l या negative का sign ठीक है अब ये वारे पास क्या होगे ये दोनों optically क्या है active है एक इसमें से light plane polarized light को clockwise rotate करवा रहा है तो दूसरा इसमें से anti clockwise rotate करवाएगा और क्या होगा मरे पास एक और टर्म इस्तमाल होती है ये दोनों एक दूसरे के क्या है enantiomers है क्या है enantiomers ठेक्ट के एक मालेक्यों जो है वो और है दूसरा लीवो है और दीतरो और लीवो एक दूसरे के enantiomers होते हैं आगे बात की समझ ठेक है अब एक ट्रम इस्तमाल होती है रेसीमिक मिक्स्टर की रेसीमिक मिक्स्टर क्या होता है जब हम लोग डेक्स्ट्रो और लिवो रोटेटरी जो अप्टिकल अक्टिव आइसोमर्ज होते हैं उनको इक्वी मोलर इक्वी मोलर क्वांटिटीज में हम लोग क्या डाल दें पॉजिटिव एंड नेगेटिव एनेंशियोमर्ज को ठेक है तो क्या अब अगर हम लोग इसमें से क्या करते हैं प्लेन पॉलराइज लाइट को मैं इसमें से गुजारूं इस मिक्स्चर में से तो क्या ये लाइट को रोटेट करवाएंगे? नहीं ये लाइट को रोटेट नहीं करवाएंगे बलके लाइट जो है उसी सिंगल डिरेक्शन में बाहर शो होगी वज़ा ये है कि जो मारे पास डेक्स्ट्र रोटेटरी है वो अगर क्लॉक्वाइज रोटेट करवा रहा है लाइट को तो उतने ही मिकदार में लीवर रोटेटरी भी मुझूद है वो उसको लेफ्ट साइट पे मूव करवाएगा दोनों एक दूसरे के जो रोटेशन है उसको कैंसल कर देंगे है इस वजह से light plane polarized light जो है वो रोटेट नहीं होगी तो यह पास क्या हो जेगा optically inactive हो जेग रासीमिक mixture जो होता है वो optically इन अक्तिव मिक्सिर है आगे श्मयज सेरी में अप्टीकली इन अक्तिव मिक्सिर होता है क्योंकि 의 उसमें equimolar quantities में मारे पास liver dextrose दोनों enantiomers मुझूद होते हैं ठीक है अब हम लोग चलते हैं एक और example की तरफ और उसकी मदद से एक नई टर्म है आप लोगों को समझाऊंगे तर्तारिक acid भी chiral property रखता है तर्तारिक acid तर क्या formula है C-O-O-H C-C-C-O-O-H यह diowake acid है यानि के इसमें दो carboxyl group होते हैं और दो इसके साथ OH group क्या होते हैं अटैच होते हैं ठीक है अब टाटारिक acid के जो मैं structure draw करने लगी हूँ वो मैं fissure projection के जरीए show करूँगी मतलब क्योंके वो wedge और वो dotted lines के जरीए show करना difficult काम होता है तो हमारे पास एक easy way होता है मैं उस तरीके से इसको show करूँगी देखे student हम लोग टाटारिक acid के जो mirror image है उसको कैसे show करेंगे carbon के एक तरफ o h है इधर मैंने carbon के दूसी तरफ o h लगा दिया इधर मैंने h लगा दिया इधर मैंने h लगा दिया ठीक है अब इसमें देखे ये वाला carbon क्या है काइरल है ना ये वाला carbon काइरल है और ये वाला carbon भी क्या है काइरल है दो काइरल काइरल कारबन जैसे थीक अब मैं अगर इसका mirror image ड्रा करती हूँ तो ये इसका क्या है अगर मैं इसको ठाके इसके उपर रखूँ तो क्या ये superimpose है नहीं है ना superimposable इसका मतलब है ये दोनों optically active है और ये enantiomer यानि कि अगर ये positive होगा तो ये negative होगा ठीक है अब देखें इसकी एक और racemic mixer के बारे में पढ़ लूँ अगर हम लोग क्या करें equimolar positive and negative mixer लेल ठीक है तो फिर क्या होगा it will be optically inactive ठीक है ये दोनों forms enantiomers है ये optically active है ठीक है two forms optically active है ये हमारे पास third form है racemic mixture ये optically inactive है इसकी एक fourth form भी होती है students वो देखें क्या है अगर मेरे पास ये देखें tartaric acid ये अब यहां पर देखें इसके क्या पाया जा रहा है plane of symmetry इस क्या पाया रही है plane of symmetry ये वली सकी form भी क्या है optically inactive optically inactive form of tartaric acid क्या कहते है इस form को इसको बोलते हैं मीजो इसके लिए क्या इस्तमाल होता है मीजो का वर्ड इस्तमाल होता है ठीक तो टाटारिक एसेड की हमारे पास क्या है चार जो है वो फॉर्म्स एक्जिस्ट करती है जिन में से दो अप्टिकली आक्टिव है और दो अप्टिकली इन आक्टिव है तो ये सब कुछ था हमार प्रॉपर्टी रखते हैं ठेक मतलग अपने मिरर इमेज के उपर सुपर इंपोजेबल नहीं होते हैं लहाजा प्लेन पोलराइज लाइट को या तो लीवो यानिके एंटी क्लॉक्वाइस या फिर डेक्स्ट्रो यानिके क्लॉक्वाइस रोटेट कर देते हैं तो ऐसे कंपा अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल नॉटिफिकेशन को आन कर ले ताके मेरी न्यू आने वली वीडियो आप तक बरवक्त पहुंचती रहें अपना ख्यार रखिएगा अल्लाहाफेज